प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? meribhashahindibhasha परिवार में आप सभी का स्वागत है। अगर मैं आपसे पूछती हूँ कि आपका नाम क्या है तो आप मुझे अपना नाम बता देंगे। और फिर मैं दूसरा सवाल आपसे पूछती हूँ कि आपके नाम का मतलब क्या है, तो आप उसका मतलब भी बता सकते हैं अगर आपको पता है। फिर मैं आपसे एक और सवाल पूछूं कि आपका नाम किसने रखा, तो आप बता सकते हैं मेरे माता-पिता ने या मेरे परिवार में किसी ने रखा है। फिर मैं आपसे पूछूं कि ये नाम क्यों रखा है, तो हो सकता है आप जवाब देंगे कि मैम ये नाम हमारे मम्मी पापा को अच्छा लगा। और फिर मैं आपसे पूछूं कि आपके मम्मी पापा को आपका नाम अच्छा क्यों लगा, तो फिर हो सकता है कि आप परेशान हो जाएंगे और आप कोई उल्टा पुल्टा जवाब देंगे, क्योंकि जब हमारे सवाल सीधे सीधे होते हैं तो हमें उनका उत्तर सीधा सीधा मिलता है, लेकिन जब हम शरारती हो जाते हैं और उल्टे पुल्टे सवाल पूछते हैं तो उनका जवाब भी हमें कैसा मिल सकता है, उल्टा पुल्टा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा paathjaisasawalvaisajawab। कोई हमसे जैसा सवाल पूछेगा हम उसका वैसा ही तो जवाब देंगे। अब कभी-कभी आप अपने दोस्तों के साथ खेलते हो, सीधे-सीधे बात करते हैं तो आप सीधे-सीधे बात करते हो, और कोई अगर आपसे टेढ़े-मेढ़े तरीके से गोल-गोल घुमाकर बातें करता है तो आप भी उसके साथ वैसे ही बात करते हो। तो आइए पढ़ते हैं हमारा paathjaisasawalvaisajawab, क्योंकि जैसे सवाल हमसे पूछे जाते हैं वैसे ही जवाब हम देते हैं। अगर सीधा सवाल हमसे पूछा जाएगा तो हम बिल्कुल सीधा जवाब देंगे, और जब हमसे कोई उल्टा सवाल पूछा जाता है तो हो सकता है हमें गुस्सा भी आ जाए, हम परेशान हो जाएं और गुस्से में परेशान होकर उसका उल्टा ही जवाब दें। तो जैसा सवाल होगा वैसे ही हमारे क्या होते हैं, जवाब होते हैं। आइए प्यारे विद्यार्थियों, पढ़ते हैं आज का हमारा paathjaisasawalvaisajawab। हमारे पाठ में भी बीरबल से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं और ऐसे ऐसे सवाल पूछे जाते हैं कि जिनका उत्तर आसानी से नहीं दिया जा सकता। तो बीरबल अपनी समझदारी से, अपनी बुद्धिमानी से कैसे कैसे जवाब देता है, ये सारे सवाल जवाब हम अपने पाठ में पढ़ने वाले हैं। और साथ ही अकबर बीरबल के किस्से तो आप सभी ने सुने होंगे। बीरबल कितने बुद्धिमान थे, कितनी समझदारी से वो किसी भी सवाल का जवाब देते थे। तो हम सभी जानते हैं कि बीरबल बहुत बुद्धिमान थे और बार-बार उनकी बुद्धिमानी पर शक किया जाता था। बड़े-बड़े विद्वान लोग उनसे सवाल पूछते थे, वो ये जानना चाहते थे कि बीरबल सच में बुद्धिमान है या राजा अकबर उनकी बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं। तो ऐसा ही कुछ अभी होने वाला है। यहाँ पर हमारे ख्वाजा सरा बीरबल से सवाल पूछते हैं और जब सवाल पूछे जाते हैं तो जो बीरबल हैं बड़ी बुद्धिमानी से, चतुराई से उनका जवाब देते हैं। तो ख्वाजा सरा भी मान जाते हैं कि राजा अकबर बीरबल की ऐसे ही तारीफ नहीं करते, बल्कि बीरबल सच में ही बहुत बुद्धिमान थे।
आइए शुरू करते हैं अपना paathjaisasawalvaisajawab। बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता था। बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की भी कुछ नहीं चल पाती थी। इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। वे बीरबल को मुसीबत में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। अकबर के एक खास दरबारी ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। अभिमान यानी घमंड था। उसको लगता था कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा विद्या आती है। हम सभी जानते हैं बादशाह अकबर के दरबार में बीरबल को मंत्री बनाया गया था और बीरबल बहुत बुद्धिमान थे। बादशाह अकबर उनको बहुत पसंद करते थे क्योंकि जो भी सवाल वो बीरबल से पूछते थे, जो भी समस्या वो बीरबल से पूछते थे, उसका बड़ा ही बुद्धिमानी से बीरबल जवाब देते थे। और राजा अकबर उनको इतना पसंद करते थे, इसी कारण से बहुत सारे मंत्री, बहुत सारे दरबारी उनसे जलते थे। इसीलिए वो चाहते थे कि किसी ना किसी तरीके से हम बीरबल को किसी मुसीबत में फंसा देते हैं और बीरबल उस मुसीबत में फंस जाएगा, परेशान हो जाएगा, तो राजा अकबर को लगेगा कि बीरबल इतना बुद्धिमान नहीं है। तो यहाँ पर जो दरबारी बीरबल से जलते हैं, क्या ये अच्छी बात है? हमें किसी की बुद्धि से जलना चाहिए? अगर कोई व्यक्ति हमसे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, बुद्धिमान है और बहुत ही समझदार है, तो क्या हमें उससे जलना चाहिए, ईर्ष्या करनी चाहिए? नहीं, हमें कभी भी उससे जलना नहीं चाहिए, बल्कि उसकी बुद्धिमानी की तारीफ़ करनी चाहिए, क्योंकि जलने से हम खुद ही परेशान होंगे और जो कुछ हमें आता है वो भी हम धीरे-धीरे अच्छे से प्रयोग नहीं कर पाएंगे। तो कभी किसी से हमें जलना नहीं चाहिए। कक्षा में भी अगर कोई बच्चा आपसे इंटेलिजेंट है, आपसे बुद्धिमान है, तो आपको उसकी तारीफ़ करनी चाहिए, उससे आप मदद ले सकते हैं, लेकिन कभी उससे जलना नहीं चाहिए। बीरबल को तो वे अपने सामने निरा बालक और मूर्ख समझते थे। निरा मतलब बिल्कुल। जो ख्वाजा सरा थे उनको इतना घमंड था अपनी बुद्धि पर, उनको लगता था बीरबल तो बिल्कुल बालक है और मूर्ख है, उसको कुछ भी नहीं आता। राजा अकबर वैसे ही उसकी तारीफ करते हैं, लेकिन अपने ही मानने से तो कुछ होता नहीं है, क्योंकि वो अपने ही मन में मानते थे, लेकिन राजा तो बीरबल को बहुत बुद्धिमान मानते थे। दरबार में बीरबल की ही तूती बोलती। तूती बोलना प्यारे बच्चों मुहावरा है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि होना। तूती बोलना यानी कि चारों तरफ उस व्यक्ति की प्रशंसा होना। अब बीरबल इतने बुद्धिमान थे कि हर जगह उनकी तूती बोलती थी। अब तूती जो शब्द है उसका अर्थ होता है एक विशेष प्रकार का तोता होता है जो बहुत मीठा बोलता है। तूती बोलना यानी कि जो मीठा तोता बोलता है, वहीं से हमारा मुहावरा बना है कि हर जगह सिर्फ और सिर्फ बीरबल की बुद्धि की तारीफ होती थी, हर जगह वो बहुत प्रसिद्ध थे। और ख्वाजा साहब की बात ऐसी लगती थी जैसे नक्कार खाने में तूती की आवाज़। तो तूती जो होती है वो एक विशेष प्रकार का तोता होता है जो बहुत मीठा बोलता है। लेकिन नक्कार खाना क्या होता है, जहाँ पर हम ढोल और नगाड़े बजाते हैं, तो ढोल की आवाज़ तो मीठी नहीं हो सकती। जब हम बहुत तेज़ से ढोलक बजाते हैं, नगाड़ा बजाते हैं, तो हमारे कान फूट भी सकते हैं, कानों को अच्छी नहीं लगती।
तो जो हमारे ख्वाजा साहब थे, उनकी आवाज़ तो ऐसे लगती थी जैसे कोई ढोलक बज रहा है, और ढोलक की आवाज़ अच्छी नहीं होती है, लेकिन जो बीरबल है उनकी तूती बोलती थी। यानी लोग बीरबल को ज़्यादा पसंद करते थे, उसकी बुद्धिमानी को मानते थे, लेकिन ख्वाजा साहब की बुद्धिमानी को लोग इतना मानते नहीं थे। ख्वाजा साहब की चलती तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकलवा देते, लेकिन निकलवाते कैसे? अब जो ख्वाजा साहब है वो बहुत जलते थे बीरबल से। अगर उनका बस चलता तो वो कभी ना कभी बीरबल को पूरे भारत से ही बाहर निकाल देते, लेकिन उनका बस चलता नहीं है। क्यों नहीं चलता है? क्योंकि बादशाह जो अकबर हैं वो बीरबल को बहुत पसंद करते हैं और बाकी जो जनता है वो भी बीरबल की बुद्धिमानी को मानती है। तो हमारे चाहने से कुछ नहीं होता है। कभी कभी अगर आप किसी व्यक्ति से ईर्ष्या करते हैं तो आपको लगता है कि ये आदमी यहाँ से चला जाए, लेकिन बाकी लोग तो उसको पसंद करते हैं, सिर्फ आप ही तो उससे ईर्ष्या करते हैं, आप ही तो उससे जलते हैं। तो ऐसा ही कुछ ख्वाजा साहब के साथ है। अब सिर्फ ख्वाजा साहब ही तो जलते हैं क्योंकि उनको घमंड है अपनी विद्या पर, बाकी लोग तो बीरबल को बहुत पसंद करते हैं। एक दिन ख्वाजा ने बीरबल को मूर्ख साबित करने के लिए बहुत सोच विचार कर कुछ मुश्किल प्रश्न सोच लिए। अब ख्वाजा साहब किसी न किसी तरीके से बीरबल को मूर्ख साबित करना चाहते थे और उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं कुछ ऐसे सवाल पूछूं, इतने मुश्किल सवाल पूछूं जिनका उत्तर बीरबल दे ही ना पाए, और जब वो उत्तर नहीं दे पाएगा तो सभी लोग मान जाएंगे कि बीरबल इतना बुद्धिमान नहीं है जितना लोग उसकी तारीफ करते हैं। उन्हें विश्वास था कि बादशाह के उन प्रश्नों को सुनकर बीरबल के छक्के छूट जाएंगे। छक्के छूटना फिर से हमारा मुहावरा है। छक्के छूटना मतलब हराना। ख्वाजा साहब अपने मुश्किल प्रश्नों से बीरबल के छक्के छुड़ा देंगे, बीरबल को बड़ी आसानी से हरा देंगे, उन्होंने ये सोचा। और वह लाख कोशिश करने पर भी संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाएगा, क्योंकि ख्वाजा साहब के मन में जो प्रश्न थे उनको लगता था वो मुश्किल है, लेकिन बीरबल को तो वो प्रश्न आसान लगेंगे। जरूरी थोड़ी ना है जो सवाल हमें मुश्किल लगता है वो दूसरे व्यक्ति को भी मुश्किल लगे। हो सकता है उसका जवाब उसके पास हो, लेकिन ख्वाजा साहब तो सिर्फ अपनी ही बुद्धि के बारे में सोच रहे थे। उनको लगता था मैंने बहुत मुश्किल सवाल बनाए हैं और इनका उत्तर तो कोई दे ही नहीं सकता और मैं बीरबल के छक्के छुड़ा दूंगा। छक्के छुड़ाना यानी हराना, छक्के छूटना यानी हारना। ये हमारा क्या है? मुहावरा। प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं हमारे पाठ में काफ़ी मुहावरों का प्रयोग किया गया है। तो जैसे जैसे हम पाठ पढ़ रहे हैं तो जितने भी मुहावरे हमारे आते हैं उनको आपने अलग से अपनी नोटबुक में लिखना है और उनके मीनिंग याद करने हैं। जैसे यहाँ पर हमारा ऊपर मुहावरा आया था तूती बोलना। तूती बोलना मतलब बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि होना। और दूसरा हमारा मुहावरा आया है छक्के छुड़ाना यानी हराना। वह लाख कोशिश करके भी संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाएगा। संतोषजनक यानी ऐसे उत्तर जिससे कोई भी मान जाए कि हाँ ये उत्तर सही है, संतोष हो जाए उसको। फिर बादशाह मान लेगा कि ख्वाजा सरा के आगे बीरबल कुछ नहीं है, क्योंकि ख्वाजा सरा बीरबल से इतना जलते थे, किसी भी तरीके से वो उनको हराना चाहते थे और चाहते थे बादशाह अकबर उनकी तारीफ करे ना कि बीरबल की।
प्यारे बच्चों, कभी-कभी आपके साथ भी ऐसा होता होगा, कक्षा में अगर अध्यापिका, अगर टीचर किसी दूसरे बच्चे की तारीफ़ करती है तो कभी-कभी हमारे मन में आता है कि मैडम ने उसकी तारीफ़ क्यों की। अब मैडम किसी बच्चे की तारीफ़ क्यों करती है? क्योंकि उस बच्चे ने अच्छा काम किया होगा। तो हमें उससे जलना नहीं चाहिए कि मैडम ने उसकी तारीफ़ की है, बल्कि हमें उस बच्चे से सीखना चाहिए कि जैसे इसने अच्छा काम किया है और मैडम ने इसकी तारीफ़ की है तो हम भी और अच्छा काम करके दिखाएंगे ताकि मैडम भी हमारी और तारीफ़ करें। तो यहाँ पर ख्वाजा सरा है, उसको अपनी बुद्धि पर घमंड हो गया, वो सिर्फ बीरबल से जलता था। क्या उसको जलना चाहिए था? नहीं, बल्कि उसको बीरबल से बहुत कुछ सीखना चाहिए था। वो बीरबल से बहुत अच्छी अच्छी बातें सीख सकता था और और ज़्यादा बुद्धिमान बन सकता था। ख्वाजा साहब अचकन पगड़ी पहनकर दाढ़ी सहलाते हुए अकबर के पास पहुंचे। अचकन क्या होता है? जो इन्होंने अपना कोट जैसा ऊपर पहना हुआ है, चित्र में आप देख सकते हैं, इसे हम अचकन कहते हैं। और पगड़ी जो हम सिर पे पहनते हैं। दाढ़ी सहलाते हुए यानी कि जैसे हम दाढ़ी में हाथ फिराते हैं तो दाढ़ी को सहलाते हुए अकबर के पास पहुंचे और सिर झुकाकर बोले, बीरबल बड़ा बुद्धिमान बनता है, आप भी उसकी लंबी चौड़ी बातों के धोखे में आ जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे तीन सवालों के जवाब पूछकर उसके दिमाग की गहराई नाप लें, उस नकली अकल बहादुर की कलई खुल जाएगी। तो यहाँ पर ख्वाजा साहब ने पूरी तैयारी कर ली है बीरबल को फंसाने की। तो यहाँ पर एक और हमारा मुहावरा प्रयोग किया गया है, कलई खुल जाएगी, यानी भेद खुल जाएगा, राज खुल जाएगा कि सभी लोगों को लगता है बीरबल बहुत बुद्धिमान है, लेकिन वो कोई बुद्धिमान नहीं है। उसका राज खोलने के लिए मैंने तीन सवाल बनाए हैं और तीन सवालों के जवाब वो दे देगा तो मुझे लगेगा कि वो सच में बुद्धिमान है, और अगर नहीं दे पाया तो उसकी कलई खुल जाएगी, यानी उसका राज जो है वो खुल जाएगा कि वो लोगों को धोखा देता है, वो बुद्धिमान नहीं है। आपने देखा पाठ में अनेक प्रकार के मुहावरों का प्रयोग किया गया है। मुहावरों का प्रयोग हम इसलिए करते हैं ताकि भाषा में सुंदरता बनी रहे और साथ में कम शब्दों में हम ज़्यादा बात कह सकते हैं। कलई खुलना मतलब राज खुलना। तो सारे मुहावरों को आपने ध्यान से देखना है और अलग से आपने अपनी कॉपी में इनको लिखना और इनके मीनिंग को जानना है। ख्वाजा के अनुरोध करने पर अकबर ने बीरबल को बुलाया और उनसे कहा, बीरबल, परम ज्ञानी ख्वाजा साहब तुमसे तीन प्रश्न पूछना चाहते हैं। अब अकबर ने देखो ख्वाजा साहब को क्या कहा, परम ज्ञानी। परम मतलब बहुत ज़्यादा, ज्ञानी मतलब बुद्धिमान, कि जो बहुत बुद्धिमान ख्वाजा साहब हैं वो आपसे तीन सवाल पूछना चाहते हैं, क्या तुम उनके उत्तर दे सकोगे? बीरबल बोले, जहाँ पना जरूर दूंगा, खुशी से पूछे। जहाँ पना यानी बहुत बड़ा राजा, जो कि कौन थे? अकबर।
ख्वाजा साहब ने अपने तीनों सवाल लिखकर बादशाह को दे दिए। यानी ख्वाजा साहब ने खुद प्रश्न नहीं पूछे, बल्कि पर्ची में प्रश्नों को लिखकर बादशाह को दे दिए, यानी राजा अकबर ने बीरबल से सवाल पूछे। अकबर ने बीरबल से ख्वाजा का पहला प्रश्न पूछा, संसार का केंद्र कहाँ है? केंद्र मतलब बिल्कुल बीच का बिंदु। जैसे हम वृत्त सर्कल को पढ़ते हैं तो सर्कल में बिल्कुल बीच में उसका क्या होता है? केंद्र। तो यहाँ पर जो ख्वाजा साहब हैं उन्होंने सवाल बनाया कि संसार का केंद्र कहाँ है, इस पूरे संसार के अंदर सबसे बीच वाला पॉइंट कहाँ है। बीरबल ने तुरंत जमीन पर अपनी छड़ी गाड़ कर उत्तर दिया। तुरंत मतलब जल्दी से, जमीन यानी धरती पर। बीरबल के पास एक छड़ी थी, उसको उन्होंने जमीन में गाड़ दिया। यही स्थान चारों ओर से दुनिया के बीचों बीच पड़ता है। बीचों बीच यानी बिल्कुल बीच में। यदि ख्वाजा साहब को विश्वास न हो तो वह फीते से सारी दुनिया को नाप कर दिखा दे। फीते से यानी जो हमारा नापने का फीता होता है। तो यहाँ पर बीरबल ने बड़ी समझदारी से कहा कि मैं यहाँ पर जो लकड़ी ज़मीन में गाड़ रहा हूँ यही हमारी धरती का बीच का बिंदु है। अगर उनको यकीन नहीं है तो वो खुद नाप कर देख लें। बीरबल इतने समझदार थे, उन्होंने बड़ी समझदारी से जो टेढ़ा सवाल पूछा था ख्वाजा साहब ने उनका उत्तर दे दिया, क्योंकि जो सवाल हमें ही नहीं आता है उसके बारे में हमें दूसरों से नहीं पूछना चाहिए। और नहीं आता है तो दूसरों से पूछ तो सकते हैं, लेकिन फिर ये नहीं कहना चाहिए कि वो कम बुद्धिमान है या ज़्यादा बुद्धिमान है। तो ख्वाजा साहब को भी इसका सवाल का उत्तर नहीं पता था, तो क्या उसको बीरबल से ऐसे सवाल पूछने चाहिए थे जिसका उत्तर ख्वाजा साहब को भी नहीं पता था? ख्वाजा साहब बीरबल को अपने सवाल में फंसाना चाहते थे, लेकिन बीरबल ने ख्वाजा साहब को ही अपने उत्तर में फंसा दिया। अब ख्वाजा साहब कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि अगर वो कहेंगे ये जगह गलत है तो वो फिर बताएं कौन सी जगह सही है। प्यारे बच्चों, कैसा लगा आपको टेढ़े सवाल का टेढ़ा जवाब? है ना मज़ेदार जवाब? जवाब को हम गलत भी नहीं कह सकते और सही भी नहीं कह सकते, इसीलिए हमारे पाठ का नाम रखा गया है jaisasawalvaisajawab। अकबर ने दूसरा प्रश्न किया, आकाश में कितने तारे हैं? अब ख्वाजा साहब का दूसरा प्रश्न क्या है कि आकाश में कितने तारे हैं। अब हम कैसे गिन सकते हैं, आसमान में तो अनगिनत तारे हैं, कितने सारे तारे हैं। तो है ना ये दोबारा से हमारा टेढ़ा सवाल। अब देखते हैं इसका जवाब कैसा होगा। बीरबल ने एक भेड़ मंगवाकर कहा, इस भेड़ के शरीर में जितने बाल हैं उतने ही तारे आसमान में हैं। ख्वाजा साहब को इसमें संदेह हो तो वे बालों को गिनकर तारों की संख्या से तुलना कर लें। अब जैसा सवाल पूछा जाएगा जवाब भी वैसा ही होगा। तो बीरबल को पता था तारों को हम नहीं गिन सकते, तो उन्होंने एक भेड़ को मंगवाया और उसके शरीर पर कितने सारे बाल हैं, क्या हम बालों को गिन सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि जितने बाल हैं उतने ही तारे हैं। अगर उनको यकीन नहीं है तो वो खुद गिन के देख ले।
बीरबल किसी भी सवाल का बड़ी आसानी से और जल्दी से उत्तर दे देते थे, इसीलिए उनको बुद्धिमान माना जाता था। और जो व्यक्ति जल्दी से सवाल का जवाब सही सही दे देता है बुद्धिमानी से, तो उसको हम कहते हैं हाजिर जवाब। बीरबल हाजिर जवाब थे, फटाफट किसी भी सवाल का उत्तर वो अपनी बुद्धिमानी से दे देते थे। इसीलिए राजा अकबर और लोग उनको बहुत पसंद करते थे, उनको बहुत सम्मान देते थे। अब अकबर ने तीसरा सवाल किया, संसार की आबादी कितनी है? आबादी यानी जनसंख्या, कि संसार में कितने लोग हैं, गिनकर मुझे बताओ। बीरबल ने कहा, जहाँ पना, संसार की आबादी पल पल पर घटती बढ़ती रहती है। पल पल यानी हर समय, हर मिनट, हर सेकंड में जो हमारी जनसंख्या है वो कम होती रहती है और ज़्यादा होती रहती है। तो अभी हम नहीं बता सकते कि संसार में कितने लोग हैं, क्योंकि हर मिनट में कोई ना कोई इतनी बड़ी दुनिया है उसमें जन्म लेता है और कोई ना कोई व्यक्ति मर भी जाता है। तो मरना और जीना लगा ही रहता है। इस कारण से हम संसार की आबादी बिल्कुल सही सही नहीं बता सकते। संसार की आबादी पल पल पर घटती बढ़ती रहती है, क्योंकि हर पल लोगों का मरना जीना लगा ही रहता है। इसलिए यदि सभी लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए तभी उनको गिनकर ठीक ठीक संख्या बताई जा सकती है, और ऐसा करना बहुत मुश्किल है। और इस सवाल का उत्तर ख्वाजा साहब को भी नहीं आता। तो आप देख रहे हैं, ख्वाजा साहब ने सिर्फ टेढ़े टेढ़े सवाल पूछे हैं ताकि बीरबल को फंसा सके, लेकिन बीरबल ने टेढ़े टेढ़े जवाब दिए हैं ताकि ख्वाजा साहब अपने जाल में खुद ही फंस जाएं। तो कैसे लगे आपको सवाल और कैसे लगे आपको बुद्धिमान बीरबल के जवाब? है ना मज़ेदार जवाब। ख्वाजा साहब खुद ही अपने जाल में फंस गए। तो कहा भी जाता है, जो व्यक्ति दूसरों से जलता है, दूसरों का बुरा करना चाहता है, तो उसके साथ कभी अच्छा नहीं होता, उसके साथ भी क्या होता है, बुरा ही होता है। ख्वाजा साहब बीरबल को बुद्धू बनाना चाहते थे, लेकिन यहाँ तो उनके जवाबों से खुद ही ख्वाजा साहब मूर्ख बन गए हैं, बुद्धू बन गए हैं। बादशाह तो बीरबल के उत्तरों से संतुष्ट हो गया। संतुष्ट मतलब खुश हो गया, उसको अब कोई शक नहीं है कि बीरबल बुद्धिमान नहीं है। लेकिन ख्वाजा साहब नाक भौं सिकोड़ कर बोले। नाक भौं सिकोड़ना दोबारा से हमारा क्या है, मुहावरा। नाक भौं सिकोड़ने का मतलब होता है किसी से घृणा करना या किसी की बातों को सहन नहीं कर पाना। तो ख्वाजा साहब बीरबल के उत्तरों से बिल्कुल खुश नहीं हुए, क्योंकि वो खुद ही बुद्धू बन गए, इसलिए वो नाक भौं सिकोड़ने लगे और इधर उधर की बातें करने लगे। ख्वाजा साहब नाक भौं सिकोड़ कर बोले, ऐसे गोलमोल जवाबों से काम नहीं चलेगा जनाब। बीरबल बोले, ऐसे सवालों के ऐसे ही जवाब होते हैं, पहले मेरे जवाबों को गलत साबित कीजिए तब आगे बढ़िए। ख्वाजा साहब से फिर कुछ बोलते नहीं बना। बोलते नहीं बनना फिर से मुहावरा है, यानी कोई भी जवाब नहीं सूझना। तो ख्वाजा साहब अपने जाल में खुद ही फंस गए, खुद ही मूर्ख बन गए, बीरबल को मूर्ख नहीं बना पाए।
इसीलिए बीरबल को सभी लोग इतना पसंद करते हैं, राजा अकबर भी उनको बहुत पसंद करते हैं। तो कैसा लगा आपको पाठ, कैसे लगे आपको सवाल और कैसे लगे आपको बीरबल के मज़ेदार जवाब? jaisasawalvaisajawab, सीधा सवाल सीधा जवाब, टेढ़ा सवाल टेढ़ा जवाब। आशा करती हूँ प्यारे विद्यार्थियों आपको पाठ अच्छा लगा होगा, साथ में समझ में आया होगा और पाठ में हमने नए-नए शब्दों को जाना। बहुत सारे ऐसे शब्द थे जिसके मीनिंग हमें नहीं पता थे, लेकिन अब हमें नए-नए शब्द पता लगे, नए-नए मुहावरे हमने देखे और कितने मज़ेदार सवाल जवाब हमने पढ़े। अब पाठ के ख़त्म होने पर अगर हमें पाठ समझ में आ जाता है तो अभ्यास के प्रश्न उत्तर बड़ी आसानी से हम कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन से सवाल हमसे पूछे गए हैं। तुम्हारी बात यानी तुम क्या सोचते हो, तुम सभी बच्चों ने पाठ पढ़ के अपने दिमाग से तुम जो सोचते हो वही उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है आपसे, ख्वाजा सरा के तीनों सवालों का कोई और जवाब हो सकता है? अपने मन से सोचकर लिखो। तो इसका जवाब अगर मैं आपको दूंगी तो वो मेरे मन का जवाब होगा, लेकिन सभी बच्चों ने अपने दिमाग से सोचकर कोई भी उत्तर लिखना है, जो भी उत्तर आपके दिमाग में आ रहा है। तो इस सवाल का जवाब हर किसी बच्चे का अलग-अलग होने वाला है और मैं देखना चाहती हूँ कि आप कैसे-कैसे जवाब देते हैं और मुझे पूरा यकीन है आप बहुत मज़ेदार और बहुत अच्छे जवाब देने वाले हैं। दूसरा हमारा प्रश्न है, अगर तुम ख्वाजा सरा की जगह पर होते तो बीरबल को हराने के लिए कौन-कौन से सवाल पूछते? जी हाँ, इसका उत्तर भी मज़ेदार होने वाला है। आपके दिमाग में कोई उल्टा-पुल्टा सवाल है तो आप बीरबल से वो पूछ सकते थे और बीरबल को हराने की कोशिश कर सकते थे। तो इसका उत्तर भी सिर्फ आप बच्चों ने अपने दिमाग से सोचकर लिखना है। है ना कितने मज़ेदार सवाल, और मज़ेदार सवालों के आपने मज़ेदार उत्तर लिखने हैं। अगला सवाल है आपसे, ख्वाजा सरा का बस चलता तो बीरबल को हिंदुस्तान से निकाल देते। अगर तुम्हारा बस चले तो तुम कौन-कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहोगे? तुम्हारे मन में, बच्चों के मन में भी अनेक इच्छाएं होती हैं। काश मैं आसमान में पक्षी की तरह उड़ पाता, काश मैं सबसे अमीर आदमी बन जाता, काश मैं देश का प्रधानमंत्री होता, काश स्कूल नहीं जाना पड़ता। ऐसे बहुत सारी इच्छाएं आपके मन में होती हैं और वही इच्छाएं आपने इसके उत्तर में लिखनी है। और मैं तो बहुत ज़्यादा उत्साहित हूँ कि आप कौन-कौन सी इच्छाएं लिखने वाले हैं। आज की स्थिति को देखते हुए हमारी इच्छा हो सकती है काश कोरोना जल्दी से ठीक हो जाए और सब कुछ बाहर क्या हो जाए, नॉर्मल। अगला हमारा सवाल है, एक शब्द हमें दिया गया है बस। बस के अनेक अर्थ हो सकते हैं। चलिए कुछ वाक्य दिए गए हैं, पहले उनको पढ़ लेते हैं। मैं बस में बैठकर स्कूल जाती हूँ, तो बस यानी जो चलती है, जिसमें बैठकर हम स्कूल जाते हैं। ख्वाजा सरा का बस चलता तो बीरबल को निकाल देते। इस वाक्य में बस का अलग अर्थ है। यहाँ पर बस का अर्थ है कि हमारे सामर्थ्य में अगर होता है, अगर हम कर सकते हैं तो हम ऐसा कर पाते। अगर यहाँ पर ख्वाजा सरा बादशाह अकबर होते और अकबर की जगह पर उनका स्थान होता तो उनके पास ताकत होती, उनके बस में होता, उनके सामर्थ्य में होता कि वो बीरबल को निकाल देते। तो पहले वाला जो बस है वो गाड़ी वाला बस है, दूसरे वाला जो बस है वो सामर्थ्य है। तीसरा हमारा वाक्य है बस, अब रुक जाओ। तो यहाँ पर बस क्या है? बस, बहुत हो गया। तो यहाँ पर बस का अलग अर्थ है। बस दो दिन की ही तो बात है, मैं आ जाऊंगी, बस दो दिन की ही बात है। तो यहाँ पर बस का अलग अर्थ है। ऊपर लिखे वाक्यों में बस शब्द के अलग अलग अर्थ हैं। शब्द तो हमारा एक है, लेकिन जैसे जैसे हमने इसको अलग अलग वाक्यों में प्रयोग किया तो इसका वाक्य के हिसाब से अलग अलग अर्थ निकला। इसी प्रकार से आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको आपने अलग अलग वाक्य में प्रयोग करना है। इसी तरह चल शब्द से वाक्य बनाओ, जैसे चल, चल चल, चला, चलें, चलना, चलती, चलो। इन सभी शब्दों को अलग अलग वाक्य बनाने हैं और उनमें आपने इनका प्रयोग करना है। कुछ वाक्य यहाँ पर चल शब्द की सहायता से बनाए गए हैं, जैसे कि बीच सड़क पर मत चल, मैं तो चल चल कर थक गया, तुम बैठो मैं चला, चलो अब पढ़ाई करो, अब हमें चलना चाहिए। इसी को चलती का नाम गाड़ी कहते हैं। कैसे चलें, अभिनव तो आया ही नहीं है, ये फिल्म बहुत चलेगी। तो चल शब्द को अलग-अलग तरीके से अलग-अलग वाक्य में हमने प्रयोग किया। आपको भी अपने नए-नए वाक्य बनाने हैं जिसमें इस तरह चल शब्द का आपने प्रयोग करना है। तो ये तो आपको वाक्य दिए गए हैं, लेकिन हर किसी बच्चे को अपने नए वाक्य बनाने हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे वाक्य बनाएंगे। आगे है बढ़े कहानी। कहानी सुनना तो हम सभी को अच्छा लगता है। अब देखते हैं आपसे क्या पूछा गया है। एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे शक्तिशाली कौन है? बीरबल ने क्या कहा होगा? कहानी आगे बढ़ाओ। यानी ये जो आपको हिंट दिया गया है इसकी सहायता से आपने अपने मन से इस कहानी को बनाना है कि अकबर और बीरबल के बीच में कैसे कैसे बातचीत हुई होगी, इस सवाल का जवाब बीरबल ने कैसे दिया होगा। आपने इसकी सहायता से अपनी खुद की कहानी बनानी है, खुद के मन से सोचना है कि अकबर का जो सवाल है उसमें बीरबल ने क्या कहा होगा। तो हर बच्चा अपनी कहानी बनाएगा और उसको अपनी कॉपी में लिखेगा। मैं देखना चाहती हूँ कि आप कितना अच्छा अच्छा सोचकर अच्छी अच्छी कहानी बनाते हो। आगे है खोजो कहानियाँ, यानी आप नई नई कहानियों की खोज करके उनको भी पढ़ सकते हैं। बीरबल की चतुराई के किस्से बहुत मशहूर हैं। तुम भी बीरबल का एक ऐसा किस्सा ढूंढो जिसमें वह अपने जवाबों से सबका मुंह बंद कर देता है।
मुंह बंद करना फिर से मुहावरा है जिसका अर्थ होता है बोलती बंद कर देना, इतना अच्छा जवाब देना कि कोई उसके सामने बोल ही ना पाए। तो आपने बहुत सारे चुटकुले सुने होंगे, बहुत सारे बीरबल के किस्से सुने होंगे, तो कोई एक किस्सा ढूंढना है, कहीं से भी ढूंढना है और फिर उसको अपनी कॉपी में लिखना है। बीरबल की तरह बहुत से अन्य व्यक्तियों की हाजिर जवाबी के किस्से प्रसिद्ध हैं, उनके नाम पता करो। अब खोजना है तो आप अपने मम्मी पापा से पूछ सकते हैं, आस पड़ोस में पता कर सकते हैं, आप इंटरनेट पे खोज सकते हैं, किसी किताब से खोज सकते हैं। तो आपको खुद से खोजना है कि ऐसे कौन-कौन से और व्यक्ति हैं जिनके किस्से बहुत प्रसिद्ध हैं। जैसे बीरबल को हम बहुत बुद्धिमान मानते हैं, ऐसे ही बहुत सारे और भी व्यक्ति हैं जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। जैसे तेनालीराम के किस्से आपने सुने होंगे, मुल्ला नसरुद्दीन के किस्से, शेख चिल्ली के किस्से, लाला बुझक्कड़ के किस्से। तो ऐसे बहुत सारे और भी व्यक्ति हैं जो बीरबल की तरह अपनी बुद्धिमानी के लिए बहुत ही प्रसिद्ध थे। तो ऐसे ही और कोई व्यक्ति आपकी नज़र में है तो आपने खोज के उनके नाम लिखने हैं। एक और शब्द, नीचे लिखे शब्दों की जगह और कौन सा शब्द इस्तेमाल हो सकता है, खाली जगह में लिखो। इन शब्दों के आपने अर्थ लिखने हैं जिसका बिल्कुल वैसा ही अर्थ है जैसा इन शब्दों का अर्थ है। सबसे पहला शब्द है बुद्धिमान। बुद्धिमान को और क्या कह सकते हैं? समझदार। मूर्ख, मूर्ख को हम क्या कह सकते हैं? बुद्धू या बेवकूफ़। अभिमान, अभिमान यानी घमंड। विश्वास, विश्वास यानी यकीन। संसार, संसार यानी दुनिया। कोशिश, कोशिश यानी प्रयास। तो इस तरह से ये अर्थ बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे हमारे शब्द दिए गए हैं। आपने खाली स्थान में इन शब्दों के ये अर्थ आपने लिखने हैं। आगे है मुहावरे। हमने पाठ को पढ़ा तो देखा कितने सारे नए-नए मुहावरे हमारे पाठ में आए हैं। नीचे लिखे मुहावरों का इस्तेमाल तुम कब कब कर सकते हो, आपस में चर्चा करो, अब इनका वाक्यों में इस्तेमाल करो। तो देखिए कौन सा मुहावरा आपसे पूछा गया है, नाक भौं सिकोड़ना, जो हमारे पाठ में आया था। कलई खुलना, ये भी हमारे पाठ में आ चुका है और दोनों का अर्थ मैंने आपको बताया था। नाक भौं सिकोड़ने का अर्थ क्या होता है? घृणा करना या मानने को तैयार नहीं होना। तो नाक भौं सिकोड़ने का हम प्रयोग कर सकते हैं। माँ ने गीता को घर का काम करने के लिए कहा तो गीता नाक भौं सिकोड़ने लगी, क्योंकि गीता को घर का काम करना अच्छा नहीं लगता और वो उससे घृणा करती है और मानने को तैयार नहीं है। तो इस तरह से हम अपना वाक्य बना सकते हैं, माँ ने घर का काम करने के लिए कहा तो गीता नाक भौं सिकोड़ने लगी। आपको भी अपना एक नया वाक्य बनाना है जिसमें इस तरह हम इस मुहावरे का प्रयोग कर सकते हैं। कलई खुलना, कलई खुलने का अर्थ होता है राज खुलना, भेद खुलना। इसका हम वाक्य बना सकते हैं, जैसे ही परीक्षा का परिणाम आया उसकी कलई खुल गई, क्योंकि वो पहले पढ़ाई नहीं करता था और सबसे कहता था कि वह बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएगा, लेकिन जैसे ही परीक्षा का परिणाम आया और उसके अच्छे नंबर नहीं आए तो उसकी कलई खुल गई, उसका राज खुल गया। जो वो कहता था कि वो बहुत अच्छे नंबर लेके आएगा, वो बात क्या थी? गलत।
इस प्रकार से आपको भी अपने नए वाक्य बनाने हैं जिनमें इन मुहावरों का प्रयोग किया गया हो। प्यारे विद्यार्थियों, हमारा पाठ पूरा हो गया है। साथ में हमने अभ्यास के प्रश्न उत्तर पर भी चर्चा की। अब आपको पाठ दोबारा से पढ़ना है और सभी प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखने हैं। पाठ आपको कैसा लगा, वीडियो आपको कैसा लगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पाठ के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। meribhashahindibhasha परिवार से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।